दोस्तों फाइनली आज Tata Motors ने अपनी नई फ्लैगशिप एसयूवीज यानी कि Tata Harrier facelift and Tata Safari facelift के प्राइसिंग को रिवील कर दिया है। सो, आज इस वीडियो के अंदर जानेंगे कि क्या प्राइसिंग रखी गई है इन दो नई एसयूवीज की। साथ ही मैं आप लोगों को बताऊंगा कि Tata Harrier facelift से अगर आप लोग Safari facelift पर शिफ्ट होते हैं तो वहां पर आपको कितने प्राइसिंग का डिफरेंस देखने के लिए मिल जाएगा, एक एक वेरिएंट को कंपेयर करके बताऊंगा। साथ ही Tata Motors ने Automatic Variants के सभी प्राइसिंग शेयर नहीं किए हैं, बट मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा सारे ही Automatic वेरिएंट के प्राइसिंग, क्योंकि सारे प्राइसिंग एनालाइज करके कंपेयर करके मैंने इस डायरी के अंदर लिख ली है। सो वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा ताकि आप लोगों को सारे प्राइसिंग के बारे में पता चल पाए। तो चलिए फटाफट से बात करते हैं इनकी प्राइसिंग के बारे में। दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं harrier के प्राइसिंग के बारे में, और harrier का बेस वेरिएंट जो कि Smart वेरिएंट है उसका प्राइस है fifty lakh forty nine thousand ex showroom price, और ये introductory प्राइसिंग अभी शेयर किए गए हैं। उसके बाद अगर आप Smart से प्योर की तरफ शिफ्ट होते हैं तो वहां पर आपको पूरे डेढ़ लाख रुपए एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे, जिसका प्राइस है sixteen lakh ninety nine thousand ex showroom price. Then आता है प्योर प्लस, जिसका प्राइस है eighteen lakh sixty nine thousand ex showroom price. Then आता है एडवेंचर जो है twenty lakh nineteen thousand ex showroom price. Then adventure plus twenty one lakh sixty nine thousand rupees. Then आता है fearless twenty two lakh ninety nine thousand rupees. Then आता है fearless प्लस जो कि टॉप मॉडल है, उसका प्राइस है twenty four lakh forty nine thousand ex showroom price. तो ये है पूरे Manual वेरिएंट के प्राइसिंग। अगर आप लोग को इसमें ऑटोमेटिक चाहिए तो वहां पर आपको एक लाख तीस हजार रुपये एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे, और ऑटोमेटिक आपको स्टार्ट होता है प्योर प्लस वेरिएंट से, जिसके प्राइस टाटा ने शेयर किया है nineteen lakh ninety nine thousand ex showroom price. But Tata ने ना इसके बाद की जो प्राइसिंग है ना ऑटोमेटिक के वो शेयर नहीं किए हैं, बट डोंट यू वरी, मैं आप लोगों को बताता हूँ कौन कौन से हैं वो प्राइसिंग जो कि आपको Automatic वेरिएंट के साथ में मिल जाएंगे विद दी harrier. सो यहाँ पर आपको प्योर प्लस के बाद मिलता है एडवेंचर प्लस, और उसकी प्राइस है one lakh thirty thousand extra from the adventure plus manual variant के प्राइसिंग से, यानी कि एडवेंचर प्लस जो Manual वेरिएंट है twenty one lakh sixty nine thousand, उसके अंदर आप एक लाख तीस हज़ार रुपये अगर ऐड कर देते हैं तो उसकी प्राइसिंग बनती है बाईस लाख निन्यानवे हज़ार ex-showroom प्राइस। उसके बाद में आता है आपका fearless वेरिएंट, जिसकी प्राइस है मैनुअल के अंदर twenty two lakh ninety nine thousand rupees ex showroom price. यहाँ पर भी एक लाख तीस हज़ार अगर आप ऐड कर देते हैं तो बनती है twenty four lakh twenty nine thousand ex showroom price. Then आता है आपका top of the line variant fearless plus, जो कि ऑटोमेटिक के अंदर कॉस्ट करता है twenty five lakh seventy nine thousand ex showroom price. तो ये थे पूरे harrier के प्राइस। अब बात करते हैं Safari के प्राइसिंग के बारे में। तो Safari का बेस मॉडल है Smart वेरिएंट, जो कि कॉस्ट करता है sixteen lakh nineteen thousand rupees ex showroom price, और यहाँ पर भी introductory प्राइसिंग है, और यहाँ पर आपको सत्तर हजार रुपये एक्स्ट्रा देखने के लिए मिल जाएंगे फ्रॉम दी harrier. यानी कि अगर आप harrier का Smart वेरिएंट लेते हैं तो सिर्फ सत्तर हजार रुपये आपको एक्स्ट्रा देने हैं अगर आप लोग Safari पर शिफ्ट होते हैं। तो यहाँ पर मैंने आप लोगों को बता दिया पूरे सत्तर हजार रुपये का फर्क है दोनों ही गाड़ियों के अंदर। उसके बाद आता है आपका प्योर वेरिएंट जो कॉस्ट करता है seventeen lakh sixty nine thousand rupees और यहाँ पर भी आपको सत्तर हज़ार रुपये का प्लस मिलता है harrier के प्योर वेरिएंट से। देन आता है प्योर प्लस और यहाँ पर भी आपको सत्तर हज़ार रुपये का डिफरेंस मिलेगा फ्रॉम दी harrier जो कॉस्ट करता है nineteen lakh thirty nine thousand ex showroom price Safari के प्योर प्लस का। देन आता है आपका एडवेंचर वेरिएंट जो कॉस्ट करता है twenty lakh ninety nine thousand rupees Safari का ex-showroom प्राइस और यहाँ पर आपको अस्सी हज़ार रुपये का डिफरेंस देखने के लिए मिलता है फ्रॉम दी harrier के एडवेंचर वेरिएंट से। देन आता है एडवेंचर प्लस जो कॉस्ट करता है आपको Safari का twenty two lakh forty nine thousand ex showroom price और यहाँ पर भी आपको पूरे अस्सी हज़ार रुपये का फर्क मिलता है। उसके बाद में आता है top of the line variant accomplished जो कॉस्ट करता है Safari का twenty three lakh ninety nine thousand ex showroom price और यहाँ पर आपको एक लाख रुपए का फर्क मिलता है। यानी कि अगर आप लोग harrier का FEARLESS लेते हैं और Safari का अकॉम्प्लिश लेते हैं तो पूरे एक लाख रुपए का फर्क है। देन आता है top of the line variant accomplished plus Safari का जो कॉस्ट करता है twenty five lakh forty nine thousand ex showroom price और यहाँ पर भी आपको एक लाख रुपए का फर्क मिलता है from the Harrier top of the line variant. तो ये थे आपके पूरे ही Manual वेरिएंट के प्राइसिंग Safari के। अब बात करते हैं ऑटोमेटिक की, तो यहाँ पर भी सेम harrier की तरह एक लाख तीस हजार रुपए का फर्क मिलता है आपको मैनुअल से ऑटोमेटिक के अंदर। और यहाँ पर आपको जो ऑटोमेटिक है वो शुरू होता है प्योर प्लस से, जिसकी प्राइस है twenty lakh sixty nine thousand ex showroom price. अब टाटा ने सिर्फ प्योर प्लस की प्राइसिंग शेयर की है, बट मैं आप लोगों को पूरे प्राइसिंग बताता हूँ ऑटोमेटिक के top of the line variant तक। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे एडवेंचर प्लस की जो प्राइसिंग थी वो थी बाईस lakh forty nine thousand ex showroom price. तो यहाँ पर भी आप एक लाख तीस हजार प्लस कर दीजिए, जो बनती है twenty three lakh seventy nine thousand ex showroom price adventure plus की। उसके बाद आता है आपका अकॉम्प्लिश्ड, जिसकी प्राइस है twenty five lakh twenty nine thousand ex showroom price automatic. Then आता है अकॉम्प्लिश्ड प्लस, जिसकी प्राइस ऑटोमेटिक के अंदर twenty six lakh seventy nine thousand ex showroom price. तो ये थे पूरे ऑटोमेटिक के प्राइसिंग। सो, अब बात आती है इसके डार्क एडिशन के प्राइसिंग की, और डार्क एडिशन आपको अवेलेबल मिलेगा pure plus, adventure plus, then आपका fearless and fearless plus with the Harrier, और इसकी प्राइसिंग स्टार्ट होती है nineteen lakh ninety nine thousand rupees ex showroom price. और यहाँ पर बिना आपको नॉर्मल वेरिएंट से डार्क एडिशन में अगर आप शिफ्ट हो रहे हैं तो यहाँ पर आपको पूरे के पूरे एक लाख तीस हजार रुपये का फर्क देखने के लिए मिल जाता है। और आपको Safari का डार्क एडिशन अवेलेबल मिलेगा pure plus, then adventure plus, accomplished and accomplished plus. So दोस्तों ये थी harrier और Safari के सभी वेरिएंट्स के प्राइसिंग। मैंने आपको मैनुअल, ऑटोमेटिक, डार्क एडिशन सारे प्राइसिंग शेयर कर दिए हैं। आपको ये प्राइसिंग कैसे लगी, ये प्राइसिंग कुछ ज़्यादा है या काफ़ी अच्छी प्राइसिंग रखी गई है, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।